नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का एग्जाम के लिए। तो देखिए, जितने भी सेट्स अब तक हम लोगों ने अभी तक किए हुए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज का, तो इसका हमने अलग से प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका आपको मिल जाएगा, तो वहाँ जाके आप लोग प्रीवियस सारे सेट्स को आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का class. But before we begin, Gradeup के लिए आपके लिए जो है जितने भी इंजीनियरिंग एग्जाम आपके होते हैं, जैसे आपका एस एस सी जेई हो गया, राजस्थान जेई हो गया, इसके अलावा जितने भी स्टेट असिस्टेंट इंजीनियर के एग्जाम आपका होता है और जेई के एग्जाम होते हैं, तो इन सभी के जो है आप लोग केवल एक इसका सुपर कोर्स है, आप लोग इन सारे गवर्नमेंट एग्जाम को आप तैयारी कर सकते हैं। तो देखिए, ये सारे जो क्लासेस रहेंगे आपके, तो इसमें आपको लाइव क्लास आपको प्रोवाइड किया जाएगा और इसके साथ में आपको डेली स्टडी प्लान भी दिए जाएंगे और साथ में जो है स्टडी मटेरियल को प्रोवाइड किया जाएगा प्रिपरेशन और रिवीजन करने के लिए। और ये जो है एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा ये डिजाइन किया गया हुआ है, और जिसमें कि आपको ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा सब्जेक्ट वाइज। और इसमें देखिए जो रहेंगे आपके, तो ये सारे के सारे लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के बेसिस पे ये सारे बनाए गए। तो ये सारे कोर्सेज जो है तो आपके ये सारे ब्रांचेस के लिए अवेलेबल है, जैसे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर आपका हो गया, सिविल का हो गया, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का आपका हो गया, तो ये सारे कोर्सेज जो है अवेलेबल है आपके इन सभी ब्रांचेस के लिए। और देखिए दोस्तों, अगर आप लोग एस एस सी जेई के एग्जाम अभी आप लोग दे रहे होंगे तो Gradeup जो है यहाँ पे एक आपका मेगा सेशन लाने जा रहा है कंप्लीट एनालिसिस का, जो कि आपका ये रहेगा 22 मार्च से लेकर 24 मार्च तक का, 1 बजे से लेकर 5 पी एम तक का। तो आप लोग जो है ये सेशन देखना नहीं भूलना। आप लोगों को जो है Gradeup के चैनल पे ही ये सारे चीज़ वहाँ पे एनालिसिस डिटेल में कराए जाएंगे आपके टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों का। तो मैकेनिकल वालों को देखिए 22 तारीख को रहेगा आपका 1 से 5 तक, सिविल वालों का 23 मार्च को होगा इनका 1 से 5 बजे तक, और इलेक्ट्रिकल वालों का 24 मार्च को होगा 1 से 5 बजे तक का। तो ये सारा सेशन जो है आप लोग Gradeup का ऐप पे भी देख सकते हैं और साथ में जो चैनल है Gradeup का उस पर भी आप लोग देख सकते हैं। तो हम लिंक दे देंगे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप लोग जो है पूरे इसका पूरा कंप्लीट एनालिसिस देख देख सकते हैं। और इसमें जो है आपको ये आइडिया हो जाएगा किस तरीके का जो क्वेश्चन पूछा गया था और लेवल किस बार, मतलब इस बार जो किस तरीके का रहा था और साथ में कटअप कितना जा सकता है। तो ये सारा चीज़ एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा ये सारा चीज़ जो है आपको बताए जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, सेट नंबर 4 का आपका ये पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका कि इंडिया हैज़ डैश सिस्टम। तो इंडिया में जो है क-, किस तरह का सिस्टम है, तो इसमें देखिए ऑप्शन आपका दिया हुआ है two party system, multi party system, single party system या फिर नो पार्टी। तो देखिए इंडिया में जो है हम लोग फॉलो करते हैं यहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम का, तो that is आपका ऑप्शन यहाँ पे बी इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, ये पार्टी आपका होगा। तो ये देखिए मल्टी पार्टी कहने का मतलब है कि जैसे बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी जो है एग्जिस्ट करते हैं और उनमें से हम लोग अपने से उनको इलेक्ट करते हैं, मतलब चुनते हैं हम जो भी हमारा पसंद रहती है। तो यहाँ पे देखिए पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं जितने भी इंडिया में है। तो बेसिकली देखिए जो इंडियन में जो गवर्नमेंट्स है, जो गवर्नमेंट चलती है यहाँ पे, तो यहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम का चलता है सिनेरियो। अब जैसे बहुत सारे कंट्री में रहती है कि वहाँ पे केवल एक सिंगल पार्टी की जो है चलती है सरकार। जैसे कि आप चाइना का एग्जांपल ले लीजिए तो वहाँ पे केवल एक सिंगल पार्टी की ही चलती है।
तो वो उनको कम्युनिस्ट जैसे सरकार है वहाँ के, बट हम लोग फॉलो करते हैं मल्टी पार्टी सिस्टम का, क्योंकि आप देखते होंगे कि जब भी गवर्नमेंट फॉर्मेशन की जाती है तो उसमें बहुत सारे जो पॉलिटिकल पार्टीज होते हैं मतलब आपस में अलायंस फॉर्म करते हैं और उसके बाद फिर गवर्नमेंट जो है वो रन करती है। तो हम लोग यहाँ पे फॉलो करते हैं मल्टी पार्टी सिस्टम का, और इसका देखिए बहुत बेनिफिट भी बेनिफिट भी होती है, क्योंकि हमारे पास चॉइसेस होती है कि अगर मान लीजिए कोई पॉलिटिकल पार्टी हमें अगर पसंद नहीं है तो हम दूसरे को प्रेफर कर सकते हैं। तो ये बेनिफिट होता है मल्टी पार्टी सिस्टम का। और मेनली देखिए जो पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम जो इंडिया में है तो वो बेसिकली इनको कैटेगराइज किया जाता है दो तरीके से। एक होता है कुछ नेशनल पॉलिटिकल पार्टी, दूसरे होता है स्टेट या फिर रीजनल लेवल का, यानी कि जो वो पर्टिकुलरली कोई स्टेट से वो वहीं तक वो सीमित रहता है। तो इसके पीछे कुछ क्राइटेरिया होती है कि कौन नेशनल पॉलिटिकल पार्टी बन सकता है और कौन स्टेट या फिर रीजनल पॉलिटिकल पार्टी बन सकती है। तो इसके पीछे एक सिनेरियो मतलब एक कंडीशन होती है कि उसके पास इतना मतलब कि सीट्स होने चाहिए या फिर इतना परसेंट ऑफ वोट वो एक्वायर करना चाहिए। तो हमको उतना डिटेल में नहीं जाना है यहाँ पर आप लोगों को, बस यहाँ पे देने के जैसे दो तरीके के पॉलिटिकल पार्टी होते हैं, एक नेशनल पॉलिटिकल पार्टी और दूसरे होते हैं स्टेट या फिर रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज। और देखिए जितने भी आप पॉलिटिकल पार्टीज होते हैं तो उनको जैसे रिकॉग्निशन करना कि वो एक जैसे पॉलिटिकल पार्टीज है उसका स्टेटस प्रोवाइड करना, और साथ में जो सिंबल प्रोवाइड करना उनको पर्टिकुलरली क्या सिंबल होना चाहिए, तो ये जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा की जाती है। अब इस तरीके से देखिए मेजर जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज है इंडिया में तो वो कौन कौन सा है, तो ये आप लोग याद कर लेना, यहाँ पे इनसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन आपका। तो सबसे पुराना जो पॉलिटिकल पार्टी है तो वो है इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो ये जो है से इसके फॉर्मेशन की गई थी 1885 में, और इसके करंट लीडर अभी कौन है तो वो आप लोग जानते भी होंगे, सोनिया गांधी है। फिर उसके बाद दूसरा है that is Communist Party of India, इसको शॉर्ट में सीपीआई बोला था, इसकी फॉर्मेशन की गई थी 1925 में, और इसके करंट लीडर है एस सुधाकर रेड्डी। फिर उसके बाद तीसरा आपका है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, जो कि मार्क्सिस्ट, ये सीपीआई से ही टूट के बना था ये, तो ये देखिए बना था, इसका फॉर्मेशन हुआ था 1964 में। फिर इसके देखिए सीताराम येचुरी अभी करंट लीडर है इसके। फिर उसके बाद आपका अगला भारतीय जनता पार्टी है, जो कि अभी सबसे सबसे मतलब कि ये सब लॉन्गेस्ट में मतलब ये लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी है अगर कंपैरिजन करें सीट्स के मामले में लोकसभा का, तो तो वो इसके जैसे फॉर्मेशन किया गया था इसका 1980 में। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका यहाँ पे बहुजन समाजवादी पार्टी है, तो इसका देखिए फाउंडेशन किया गया था 1985 में, और अभी इसका चीफ है that is Mayawati. ये आप लोग इंप्रूव कर लेना, ये अमित शाह नहीं, इसमें जेपी नड्डा आपका हो जाएगा अभी करंट में है। तो ये देखिए पॉलिटिकल पार्टी जो रहते हैं इंडिया में, तो मेनली इनका जैसे फंक्शन होता है, मतलब ये वर्क करते हैं कि हम जैसे वेलफेयर करेंगे पीपल का। तो मल्टी पार्टी सिस्टम जो हम लोग फॉलो करते हैं ना इंडिया में, तो इससे हम लोगों को थोड़ा सा चॉइस मिल जाता है। अगर हमें कोई पॉलिटिकल पार्टी पसंद नहीं है तो हम दूसरे को ऑप्ट कर सकते हैं। हालांकि अलग बात है कि बाद में वो अलायंस वो कर लेते हैं किसी भी तरीके से। फिर नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, कि inflation is the state in which, तो इन्फ्लेशन एक ऐसा स्टेट है जिसमें क्या होती है। तो देखिए इन्फ्लेशन के बारे में आपको हमने बहुत बार बताया हुआ है इसके रिगार्डिंग कि इन्फ्लेशन एक ऐसा सिचुएशन होता है कि जहाँ पे जो गुड्स होते हैं, प्राइसेस जो होते हैं गुड्स और सर्विसेज के, तो उसमें जो है लगातार वो इजाफा होते ही रहते हैं, यानी कि इंक्रीमेंट देखने को मिलते हैं उसमें। और ये जो होता है तो एक निश्चित पीरियड ऑफ टाइम के लिए होते ही रहते हैं। तो इस समय देखिए जब प्राइसेस लेवल अगर मान लीजिए उस समय इंक्रीज करती है तो उस समय जो करेंसी का जो यूनिट होता है ना, तो वो क्या होगा, उस समय वो डिक्रीज करने लगती है उसकी वैल्यू। क्योंकि देखिए उस समय कुछ कुछ ही लोगों के पास रहेगा क्षमता कि वो गुड्स को बाय कर सके, बाकी जो और लोग हैं तो उनके पास तो वो रहेगा ही नहीं खरीदने के लिए। तो इस सिनेरियो में क्या होता है कि जो करेंसी की जो वैल्यू होती है तो वो गिर जाती है इस समय, यानी कि उसकी जो वैल्यू रहती है तो वो डिक्रीज करना शुरू हो जाती है। तो ये सिनेरियो आपका तब अराइज होता है कि जब प्राइसेस मान लीजिए बहुत ही तेज़ी से इंक्रीमेंट देखने को आपको मिलता रहता है और एक निश्चित पीरियड टाइम वो इंक्रीज होते ही रहेगा, तो परचेजिंग पावर पेरिटी जो रहेगी लोगों का, जो आम लोग हैं, तो उनका क्या होगा, रिड्यूस होगा। और जब रिड्यूस हो जाएगा तो जो मनी के जो वैल्यू होगी वो भी डिक्रीज करना शुरू कर जाता है इस सिनेरियो में। तो इस तरह से देखिए इन्फ्लेशन एक ऐसा स्टेट होता है जिसमें कि जो मनी की जो वैल्यू होती है तो वो डिक्रीज कर जाती है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन ए यहाँ पे हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए तीसरे नंबर का आपका दिया हुआ है इसमें कि select the statement related to the advantages of the multi party system. तो जैसे हम लोग मल्टी पार्टी सिस्टम फॉलो करते हैं इंडिया में, तो इसका एडवांटेजेस क्या है। तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है यहाँ पे कि multi party system provides limited choice to the voters. तो देखिए जब मल्टी पार्टी सिस्टम होती है तो वोटर्स को लिमिटेड चॉइस तो वो तो देंगे नहीं, वो तो और ज़्यादा चॉइसेस मिल जाते हैं उनको कि हमें किसे वोट करना है, तो जो भी हमें अच्छा लगे उसको हम वोट कर सकते हैं। तो ये तो जैसे एडवांटेज नहीं, ये तो जैसे एडवांटेज नहीं तो डिसएडवांटेज यहाँ पे बताया जा रहा है, तो ये तो आपका होगा नहीं इसका। दूसरा देखिए दिया हुआ है कि there is a chance of conflict. तो देखिए चांस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट तो होते ही है मल्टी पार्टी सिस्टम में, लेकिन ये क्या एडवांटेज है क्या, ये तो डिसएडवांटेज ही है एक तरीके से। फिर उसके बाद अगला देखिए दिया हुआ है कि provide choice to the voters, यानी कि वोटर्स को चॉइस प्रोवाइड करती है कि वो किसको वोट करना चाहती है। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है मल्टी पार्टी सिस्टम का। तो यहाँ पे आपसे एडवांटेजेस के बारे में पूछा गया था, तो हमको जो है उसी को ऑप्शन को चूज करना होगा। तो जब मल्टी पार्टी सिस्टम होती है तो हमारे पास ये चॉइसेस हो जाती है कि हमें किसे वोट करनी है। अगर हमें कोई, जैसे मान लीजिए कोई पॉलिटिकल पार्टी पसंद नहीं है तो हम उसके जगह पे दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को चूज कर सकते हैं। तो ये होता है सबसे बड़ा एडवांटेज मल्टी पार्टी सिस्टम का, जो कि हम लोग फॉलो करते हैं इंडिया में। और आप लोग जानते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी जो हैं जिनको हम लोग ऑप्ट करते हैं इलेक्शन के समय। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन सी यहाँ पे हो जाएगा। और बाकी अब इसमें डी भी देख सकते हैं, डी में दिया हुआ है कि in multi party system regional party get the representation. तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो रीजनल पार्टी होते हैं वो सिर्फ वही रिप्रेजेंटेशन वो मिलती है उनको मल्टी पार्टी सिस्टम में, तो ये कोई एडवांटेज नहीं है आपका।
तो आपको ऑप्शन को देखते हुए जो है सेलेक्ट करना होगा। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि which state has the boundary with most of the states. तो कौन सा स्टेट है जिसकी बाउंड्री जो है बहुत सारे स्टेट के साथ जो है साझा करती है। तो इसमें देखिए दिया आपका यहाँ पे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। तो ये देखिए आपका ऑप्शन पे भी डिपेंड करेगा आपका। तो जैसे अगर आप इंडिया का मैप आपने अगर देखा होगा तो इस सिनेरियो में उत्तर प्रदेश जो है तो ये सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ स्टेट से अपना बाउंड्री शेयर करती है। लेकिन ऑप्शन में अगर आपका मान लीजिए उत्तर प्रदेश नहीं दिया रहेगा, बाकी और जो स्टेट जितने भी रहेंगे आपके, तो उन सभी का आपको पता होना चाहिए कि वो पर्टिकुलरली स्टेट वो कितने जैसे स्टेट के साथ बॉर्डर शेयर करती है। तो आपको जो है ये सारा चीज़ नॉलेज आपको पहले से पता होना चाहिए। बट यहाँ पे जैसे उत्तर प्रदेश आपका दिया हुआ है तो उत्तर प्रदेश जो है तो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेट के साथ अपना बाउंड्री शेयर करती है। तो टोटल अगर हम बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश आपका जो है टोटल ये एट इंडियन स्टेट्स अपना बॉर्डर शेयर करती है। जैसे कि आपका हो गया उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार है। तो इस तरीके से टोटल एट इंडियन स्टेट्स है जो बॉर्डर शेयर करती है उत्तर प्रदेश के साथ में। और ये तो आपका हो गया जैसे स्टेट का। अगर पॉलिटिकल स्टेट की बात कहा जाए तो इसमें आपका यूनियन टेरिटरी भी दिल्ली भी आया था, दिल्ली का भी जो बॉर्डर है वो साझा करता है, मतलब कि उत्तर प्रदेश से लगती है। तो इस तरीके से टोटल नाइन ऐसे पॉलिटिकल स्टेट आपके हो जाएंगे। तो ये दोनों पॉइंट आप लोग याद रखना है यहाँ पे। इसके अलावा देखिए दोस्तों जो उत्तर प्रदेश है इसके बाद सेकेंड नंबर पर आता है असम। तो असम भी जो है तो ये सेवन इंडियन स्टेट्स अपना बॉर्डर शेयर करती है। जैसे आपका वेस्ट बंगाल हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय हो गया। तो इन सात स्टेट के साथ जो है असम भी जो है ये बॉर्डर शेयर करती है। तो ये भी पॉइंट आप लोग याद रखना। ऑप्शन पे मेनली आपका डिपेंड करेगा कि उसमें आपका क्या दिया हुआ है। और आप इसके लिए जो है सबसे ज़्यादा इजी तरीका ये रहता है कि आपको इंडियन मैप आपको पता होना चाहिए अच्छे से, उसके बेसिस पे आप लोग क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं। आप देख सकते हैं असम इधर आपका है तो इसके साथ जो भी बाउंड्री शेयर करती है तो ऊपर आपका जैसे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया, त्रिपुरा हो गया और वेस्ट बंगाल हो गया। उसी तरीके से उत्तर प्रदेश है तो इसका भी आप देख सकते हैं कि कौन कौन से स्टेट है जो बॉर्डर शेयर करती है। तो आपको मैप के थ्रू ये ज़्यादा बेटर अच्छा रहेगा कि आप लोग याद करें इसको, क्योंकि देखिए मैप के थ्रू रहेगा तो आपको ये पता रहेगा कि कौन सा स्टेट कहाँ पे लोकेटेड है, तो उसके बेसिस पे जो है आप लोग ये भी एलिमिनेट कर सकते हैं ऑप्शन को देखते हुए भी। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, मैच करना है आपको सेट वन और सेट टू के साथ में। तो यहाँ पे देखिए दिया आपका यहाँ पे जितने भी गवर्नर जनरल थे या फिर जो वायसराय थे और उनका यहाँ पे जो भी उनका मतलब उन्होंने क्या किया था अपने कार्यकाल के दौरान में, कौन से पॉलिसी उन्होंने लाया हुआ था, तो ये चीज़ जो है आपको इसे मैच करानी है। तो इसमें देखिए पहला वॉरेन हेस्टिंग्स है और इधर आपको मैच कराना है, मतलब दिया हुआ है कॉर्नवालिस, जोन्स और, और लॉर्ड वेलेस्ली दिया हुआ है। तो देखिए जो वॉरेन हेस्टिंग्स है तो इसका जो मैच आपका होगा तो ये होगा आपका डुअल सिस्टम का एवोल्यूशन के साथ में। तो जो वॉरेन हेस्टिंग्स है तो इन्होंने जो है डुअल सिस्टम जो था तो उसको इन्होंने एबोलिश किया था। तो इसमें देखिए ए का मैच आपका होगा फोर के साथ में। तो देखिए ए का फोर जो है तो वो यहाँ पे ऑप्शन पे यदि हम बात करें तो इसमें देखिए ए का फोर आपका केवल ऑप्शन ए में है और आपका डी में है। तो बी और सी तो आप एलिमिनेट आप ऐसे ही कर सकते हैं यहाँ पे। फिर उसके बाद देखिए अगला दिया आप यहाँ पे लॉर्ड कॉर्नवालिस है, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है तो ये इन्होंने जो है परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल के लिए जो इंट्रोड्यूस किया था। तो ये है आपका जो है मतलब कि बी का जो आपका मैचिंग होगा वो ऑप्शन थ्री के साथ में। तो बी देखिए थ्री आपका किसमें है, तो केवल ऑप्शन ए में ही आपका दिया हुआ है, डी में आपका नहीं दिया हुआ है, तो केवल आपका यही ए हो जाएगा सही राइट आंसर। तो आपने देखिए यहाँ पे दो को मिलाने से ही अगर आपको पता होगा तो बाकी आप लोग को करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे इतने ही में आपका आंसर आ जाएगा, बट आपको सभी का पता होना चाहिए। जैसे अगला इसमें सर जॉन सोर का दिया हुआ है, तो सर जॉन सोर जो है तो इन्होंने पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो मेनली इसका देखिए आपका होगा जैसे सी का टू के साथ में आपका होगा। और वहीं पर लॉर्ड वेलेस्ली जो है, तो लॉर्ड वेलेस्ली है तो इन्होंने सब्सिडरी अलायंस जो है सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था, तो इसका डी का आपका वन के साथ इसका मैचिंग होगा आपका। तो इस तरीके से ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो जितने भी गवर्नर जनरल या फिर जो वायसराय है उनके कार्यकाल के दौरान जितने भी इंपॉर्टेंट जो उन्होंने पॉलिसी इंट्रोड्यूस किया था, जो भी इंसिडेंट हुए थे, तो ये आपसे क्वेश्चन बराबर पूछे ही जाते हैं। तो ये जो है आप लोग अच्छे से याद कर लेना। हमने पीडीएफ में ये इंक्लूड किया हुआ है, जितने भी गवर्नर जनरल्स है उनके दौरान, उनके कार्यकाल के दौरान क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए थे, तो ये चीज़ आपसे पूछा था तो हमने पीडीएफ में इसको इंक्लूड किया हुआ है। पीडीएफ का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि Zika virus which is cause which causes the neurological birth disorder is transmitted by. तो जीका वायरस जो है तो जो कि एक न्यूरोलॉजिकल बर्थ डिसऑर्डर है, तो ये किसके द्वारा ट्रांसमिट होती है? तो देखिए दोस्तों जो जीका वायरस है तो ये जो मॉस्क्यूटो होता है और मेनली जो एडिस इजिप्टी जो मॉस्किटो होती है तो उसी के ही चलते, उसी का बाइट के चलते ही होती है। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन बी आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो अब देखिए जो जीका वायरस आपका है तो ये एक वायरस होने वाला डिजीज है, तो आप लोगों को ये भी लिस्ट याद रखना, ये हमने इंक्लूड किया हुआ है पीडीएफ में। और इसका वेक्टर होता है एडिस इजिप्टी मॉस्किटो। फिर एक और देखिए इसमें से क्वेश्चन आपका आता है कि जो एडिस इजिप्टी मॉस्किटो है तो ये जो है एक और डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, तो अगर आपको याद है तो आप लोग उसका जो है कमेंट करके बताना। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि the Washington Accord is an international accreditation agreement for education degree in. तो इसमें आपसे पूछा गया सिंपली कि जो वाशिंगटन अकॉर्ड जो है तो ये एक इंटरनेशनल एक्रेडिटेशन एग्रीमेंट है जो कि ये एजुकेशनल डिग्री के लिए वर्क करती है। तो ये मेनली ये किस फॉर्म में, मतलब किस तरीके से ये डिग्री देती है, किस फील्ड में। तो मेनली देखिए जो वाशिंगटन अकॉर्ड आपका कहती है कि इंटरनेशनल एक्रेडिटेशन एग्रीमेंट है, जो भी अंडर ग्रेजुएट जो प्रोफेशनल कोर्स करना चाहते हैं इंजीनियरिंग में, तो उसके लिए जो है मेनली इसमें बहुत सारे जो कंट्रीज होते हैं आपस में इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया हुआ है कि यहाँ पे जो अगर लेते हैं तो जो भी सिग्नेटरी कंट्री जो रहेंगे ना या फिर जो रीजन्स कराते हैं तो यहाँ पे जो है वो लोग इंजीनियरिंग का प्रोफेशनल मतलब डिग्री ले सकते हैं इसमें। तो ये है आपका that is engineering से रिलेटेड है आपका वाशिंगटन अकॉर्ड। तो इसका देखिए राइट आंसर ऑप्शन सी आपका हो जाएगा यहाँ पे, मतलब कि इसमें जितने भी जो रीजन्स मतलब इसके अंदर में जितने भी सिग्नेटरी कंट्रीज हैं तो वो जो है यहाँ पे प्रोफेशनल इंजीनियरिंग डिग्री वो ले सकते हैं।
फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन दिया आपका यहाँ पे कि which one of the following nation was not the part of the central power. तो देखिए इसमें पूछा गया क्वेश्चन आपका कि कौन सा जो है कंट्री जो पार्ट नहीं था, नेशन नहीं था सेंट्रल पावर का। तो देखिए दोस्तों जो वर्ल्ड वार जो बिगिन हुआ था तो उसमें मेनली जो फॉट किए गए थे तो उसमें दो मेजर एलाइज थे, जिसमें कि दो मेजर अलाइज में आपके एक अलाइड पावर थे, दूसरे थे सेंट्रल पावर थे। तो जो सेंट्रल पावर था तो इनका जो शुरुआत हुआ था, अलायंस हुआ था, तो इसमें मेनली जर्मनी और साथ में ऑस्ट्रिया और हंगरी। देखिए ये ऑस्ट्रिया और हंगरी ये पहले आपस में मतलब एक ही कंट्री थे, पहले एक ही नेशन थे पहले जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ये एक दोनों का एक ही साथ लिया था, अलग अलग नहीं लिया जाता है यहाँ पे। तो मेनली जो अलायंस था इनका सेंट्रल पावर का, तो वो जर्मनी और ऑस्ट्रिया और हंगरी का था। फिर इसके बाद देखिए लेटर ऑन जो है फिर ऑटोमन एम्पायर में और साथ में बुल्गारिया भी जो है ये भी सेंट्रल पावर का ये हिस्सा बन गए थे। तो इसमें आपसे पूछा यही गया है कि कौन सा नेशन जो है जो पार्ट नहीं था सेंट्रल पावर का। तो इसमें देखिए दिया आपको बुल्गारिया दिया हुआ है, Austria Hungary, Russia, none of the above दिया हुआ है। तो देखिए बुल्गारिया जैसे बाद में तो ये तो था ही, बना था ऑटोमन एम्पायर के साथ में सेंट्रल पावर का हिस्सा, और इसके साथ में ऑस्ट्रिया हंगरी तो आपका है, लेकिन रसिया जो है तो ये नहीं था सेंट्रल पावर का, तो ये था जैसे एक्सिस पावर का था यहाँ पे। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि with which sports is Karnam Malleswari associated. तो कर्नाम मल्लेश्वरी जो है तो कौन से स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है। तो देखिए जो कर्नाम मल्लेश्वरी है तो ये एक इंडियन वेट लिफ्टर थी, तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन डी यहाँ पे हो जाएगा, वेट लिफ्टिंग से रिलेटेड है। और देखिए इनका एक कंट्रीब्यूशन भी, ये भी आप लोग याद रखना, आपसे पूछा था एग्जाम में कि 1995 में जो है इन्होंने राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से जो है ये रिसीव किया था इन्होंने। और इसके साथ में ये इंडिया का जैसे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो आपका है तो ये हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है। और इसके साथ में जो है इनको 1999 में पद्मश्री अवार्ड से भी जो है इनको नवाजा गया था, जो कि सिविलियन अवार्ड है ये। तो ये आप लोग याद रखना, स्पोर्ट्स और जो भी रिलेटेड रहते हैं अपने मतलब स्पोर्ट पर्सनालिटी जो भी अपने स्पोर्ट्स से रिलेटेड रहते हैं, तो इनसे क्वेश्चन आपके पूछे ही जाते हैं। तो हमने भी इसका लिस्ट दिया हुआ है पीडीएफ में, तो आप लोग जो उसको जरूर याद करके जाना, एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका है। फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि W W F stand for. तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है इसका फुल फॉर्म से पूछा गया हुआ है। तो देखिए दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। तो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जो है तो ये नेचर के लिए बेसिकली एक इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, जिसकी स्थापना की गई थी 1961 में। और ये मेनली देखिए ये वर्क करता है आपका यहाँ पे कि जैसे जो भी ह्यूमन इम्पैक्ट करते हैं इन्वायरमेंट के ऊपर में, तो हम उसको किस तरीके से इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं हम लोग, और ह्यूमन का जो मतलब जो इम्पैक्ट है इन्वायरमेंट के ऊपर में उसको कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं। और प्रीवियसली इसका देखिए पहले नाम हुआ करता था इसका that is world wild life fund. फिर इसके बाद जो है नाम इसका जैसे कि चेंज कर दिया गया यहाँ पे, that is world wild life fund for nature. तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ आपका तो मेनली इसमें देखिए इसका फुल फॉर्म आपका होगा वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। तो इसका ऑप्शन सी ये करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा।
तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और इसी तरीके से हम आगे भी जो है आपके लिए सेशन लाते रहेंगे। तो इस तरीके से जो है आपका क्वेश्चन का रिवीजन तो यहाँ पे हो ही रहा है, साथ में हम आपका और भी एडिशनल जो पॉइंट है वो भी आपका हम कराते चल रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।